इक ओंकार सत्ना परीपूरण प्रमात्मा दियां अनंत बक्षिशा देचां जो अदुती बक्षिशा ने हैं उने मनुखनू परदान कीते होए ग्यान इंद्रे हैं अक्षां कान रसना नास का तवच्छा खलड़ी इना दी इतनी महानता है के इनानु केंदेने ग्यान इंद्रे मनुख जितना ग्यान उपारजन करदा है मनुख जितना ग्यान संग्रे करदा है मनुख जितना ग्यान कठा करदा है इना पंजादे आस्रेते ही करदा है अगर मनुक कोल द्रिष्ट शक्ती ना होवे, स्रोथ शक्ती ना होवे, भाव अखा नहीं, कन नहीं, और रसन का ना होवे, त्वचा दिच, सपर्ष्टा दा बोध ना होवे, तो फिर मनुक ते पत्थर दिच कोई अंतरा रहनी जादा पत्थर वेख नहीं सगदा, पत्थर सुन नहीं सगदा, पत्थर सौंग नहीं सगदा, पत्थर बोल नहीं सगदा, और पत्थर सपर्ष्वी नहीं कर सगदा एक पत्थर दे कोल पत्थर पे है, कुछ भी नहीं पता कि मेरे कोल दूजा पत्थर भी पे है, तीसरा पत्थर भी पे है भाव दूसरे दा ग्यान प्रापत हो सके, दूसरी वस्तू, दूसरी हस्ती, दूसरी चीज उसले ज्यान इंद्रेयांगा होना अत्यांत लाजमी अनंत बक्षिशां देचां अकाल पुर्ख दिद्धियोई ए महान बक्षिश है तदी ते एक-एक इंद्रेदे प्रति धन्गुरु अमरदास जी महराज सानु सुचेत कर देने, सावधान कर देने जे प्रत्म लईये इना अक्षानों बड़ी खुबी जगद दिच पें देने अक्षा हैं ते संसार है, अक्षां गईयां संसार गया संसार दा आकार, रंग, रूप दा बोद, जो मन नो मिल दा है, अक्षां देना ही मिल दा है और नेतर हीन मनुक दया दा पातर है, वो दे कुल आकार दा नहीं अगर उस दा प्रवार भी है, मां सामने हैं, मां दे आकार दा उसनों बोद नहीं है पिता सामने बैठा है, पिता दे रंग रूप दा उसनों ग्यान नहीं है पैन भी सामने बैठी है, पर आवी सामने बैठा है पर उस दे नैन नक्ष कैसे ने, वो दा आकार कैसा है, कुछ भी बोद नहीं पदार खांगा रंग रूप की है, कुछ भी पता नहीं अगर उस दी ग्रस्त जिंदगी होगे, पतनी होगे, या पती होगे नेतरहीन इस्त्रीदा, की रंग है, की आकार है, की रूप है कोई भी बोद नहीं, कोई बोद नहीं आकार दी भी अपनी महानता है असी फिसदी ज्यान बैरूनी बार दा मनुख नेतरां दे राही संग्रे कर दा देख देख के संग्रे कर दा दर्शन दी अपनी महम है वेखन दी अपनी महम है दृष्टी दी अपनी महम है दृष्टी दा अपना पसारा है एक सैंटिस्ट अगर उस दी दृष्टी कम नहीं कर दी तो फिर सैंटिष सैंटिष दा सारा विकास एक विग्यान के दी सारी बुद्ध रुक जाएगी वेख नहीं सगदा जद वेख नहीं सगदा तो खोज की करेगा जद वेख नहीं सगदा पदारित नो किसे वस्तुन और किसे हस्ती नो तो उस दे पारे वो बोध की दे सकदा उस दे पारे वो जानकारी की हासल कर सकदा और उस दे बारे वास्त वक उकी ग्यान हासल करेगा अख्खांदी अपनी महम है पर अख्खांदी का अपनी कमजोरी है अखां सारे संसार नू देख सक दियान सूरज चन तारया नू देख सक दियान अखां उचियां उचियां इमारता नू देख सक दियान पहाडा नू देख सक दियान सुक्षम तो सुक्षम चीजा नू देख सक दियान अस्थोल तो अस्थोल चीजनों देख सकदियाने पर दो अखां दी अपने एक कमजोरी दो अखां अपने आपनों नहीं वेख सकदिया एक अख नहीं वेख सकदी अपने आपनों में कैसी है वेखन लेई दरपन दा सहरा लेना पेंदा है शीशा ज्या साहरा लेना पहिंदा है अखनों भी वेखन वास्ते है ए अख कैसी है? मेरी अख कैसी है? किस तरह दी है? इदे पुतले काले ने नीले रंग दी है? वड़ी है? छोटी है? म्रिगने ने? या आमपद्दर दियां? अखाने यह वो दरपन to मिलेगा दूसरे तो मिलेगा अख अखनों ने वेख सकती अख पहाडानों वेख सकती है अख दे अंदर एक निक्की जाई रड़क पैगी है ने वेख सकती दूसरा चाइद है थीसरा चाइद है दूसरे नू कहने अची जरा वेक मेरी अख देच की पैगे है हद हो गई ए अखां जो पहाडानों वेक सक दियाने सूरेच चंद तारियानों वेक सक दियाने अख दे अंदर पई होई रड़क नहीं वेक सक दिया और निकी जहीं ए रड़क निका जहीं ए तिन का वेखन देच अक्खा असमर्थन भाव वेखन लेग कोई दोरी चाहिए ये दोर दे ही दर्शन कर सकते हैं अक्खा वास्तविक इंजी कहले ये दोर दर्शन ही ने है अखांदे उपर किताब रख लेए नहीं पढ़ सकांगे किंकि अखांदे तो कोई तस्वीर रख लेए नहीं वेख सकेगे अख दूर दर्शन दाई बाउध करां दिये कुछ न कुछ दूरी चाहिए एक फुट दी दूरी दस पुट दी दूरी सौ पुट दी दूरी दूरी चाहिए इज केलो अखांदा नाई होना चाहिए दूर बीन फारसी दा लवज बीन आई वेखड़ा दूर बीन दूर तो वेखड़ा बिलकुल अखांदे कोल है अख नहीं वेख सकती अखांदे दूर बीन ने थोड़ी थोड़ी दूरी चाहिए अख वेख सकती है लेकिन बहुत निकटता है बहुत निकटता है नहीं वेख सेंदेगा पर अख देच रड़क पेगी तिनका पेगया जद अखनों ओ नहीं दिखाई देंदा और अखाँ देच जो बैठा है जिदी शक्तीना लखाँ वेख नहीं आने ते अखाँ किस तना वेखण गिया उसमो इस स्वास्ते कल जुगदे अवतारी पुर्ष धन गुरु नानिक देवजी महराज नू कैना पेगया नानिक से अखनिया बियन जिनी डिसंदो माव पिरी उवक्खा होरने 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 जिनाना प्रमात्मानू वेखी दे इश्वर नू वेखी दे गुरु नानिक देवजी महराज ने एलानिया कैदेता अंधे ए ना आखियन जिनमक लोनना आएं अंधे से इनान का जो खस्मों गुत्य जाएं बिल्कुल उनानू अंधा नाखो जिनानू पदार्थ नहीं दिखाई दे दे दूर दिया चीजा नहीं दिखाई दे दिया वस्तुआ नहीं दिखाई दे दिया मनुख नहीं दिखाई दे संसार नहीं दिखाई दे दे उसनू अंधा आखो जो निकट तो निकट निरंकार है रॉम रॉम दे चरमे आया जिसनू ओ नहीं दिखाई दे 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 ओ अंधा है इजी कहलो एक दूर दे तल दा अंधा है एक निकट दे तल दा अंधा है ये दूर दे तल दे अंधे दूर दर्शन जेना नो दूर दिया चीजां दिखाई दे सकन इस तरह दे अंधेयां दी ताराद संसार दे चे बहुत ज्यादा नहीं है बहुत ज्यादा नहीं है थोड़े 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 सारी दुनियां में अंध्यां दी गिंती करी है ति दुनियां दी कुल अबादी दा ए एक विसदी हिस्सा भी नहीं बन दे बहुत थोड़े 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 जिना नो दूर दे दर्शन नहीं होदे या इंज कहलो जिनादियां अखां दूर दर्शन नहीं है इस तरह दे नेतर हैं इस तरह दे अंधे हैं बहुत थोड़े बहुत थोड़े पर जिनानू निकट दे दर्शन नहीं होदे उस प्रभू दे दर्शन नहीं होदे जो नेड़े तो नेड़े निकट तो निकट तो निकट, उन्न अंध्यानाल सारा संसार भरे आपे, जगत अंधा है, निकट तो निकट जो प्रमात्मा है, नहीं दिखाई देंदा, जगत दूर दे तलते सुजाखा है, निकट दे तलते अंधा है, इंजी कहलो, मनुक दी आखां दूर दर्शन ने निकट दर्शन नहीं ने दूर दर्शन ने नजदीक दर्शन नहीं ने निकट दर्शन नहीं ने इस दा मतलब जो नेडे तो नेडे है जद दिखाई नहीं देंदा तो उस दा ग्यान भी ने जद दिखाई नहीं देंदा तो उस दा बोध भी नहीं तो सारा संसार इस वर्दे तल ते अग्यानी मने आ जाएगा ग्यानी नहीं अग्यानी क्योंकि पदारत दा बोध है प्रमात्मा दा ग्यान नहीं है संसार दा ग्यान है निर्मकार दा ग्यान नहीं है सरीर दा ग्यान है आत्मा दा ग्यान नहीं है फल फुल बनस्पती रंग रूप आकार दा ग्यान है पर जो आकार तो रहत निराकार है उस दा ग्यान नहीं है अंधाय मनुक परमात्मा दे तलते अधे आत्मक तलते अर्दू दे हो गुजरे इस सबीडे मायानाज शायर डॉक्टर मुहम्मद अकबाल उकेंदे ने दिले बीनावी कर खुदा से तलब के आँख का नूर दिल का नूर नहीं इस्लाम दिच अरदास ले लवस प्रार्थना ले जो शब्द है वो है दुआ भी खुदा दे अगों दौा कर रहे हैं कुछ मंग रहे हैं ए आलों ए अन्भवी पुरस केंदा है खुदा दे कलों प्रभू दे को लों जद तुँ दौा करें उस दे अगों दौा करें तो खुदा दे को लों एवी मंगे आकर ऐ खुदा ओ अक्षां दे जिडियां तैनों वेक सका दिले बीना दे कर खुदा से तलब कि आँख का नूर दिल का नूर नहीं इलम में भी सरूर है लेकिन ये वो जन्नत है जिसमें हूर नहीं हो वेगा अक्षरी ग्यान देच भी कुछ सरूर हो वेगा अक्षरी ग्यान देच भी कुछ सूजते समझ लेकिन इस दिच सरूर नहीं है इस दिच मस्ती नहीं है इस दिच ओ रस नहीं है जिस देन आल आकार बे जगदे सारे रस बे रस हो जान्दे ने तो ए आलुम केंद है मंगे हकर उस अख़रों जो निकट तो निकट है देख सके जगदे सारे सनबंद भी दूर ने और कई दफ़ते बहुत दूर चले जान्दे ने मान दा समन, पिता दा समन, बिरामान दा समन, पहना दा समन, पतनी दा समन, पती दा और बचे अक्सर हर वक्त नाल नहीं होंदे, दूर हो जांदे ले कई दफ़ा ते माउथ उन्हानों हमेशा लए दूर कर दे लिए हादसे हमेशा लए दूर कर दे ले पर कितने भी नेडे हो फिर भी दोर ले एक फुट दी दोरी, दो फुट दी दोरी, दस फुट दी दोरी, आखर दोरी है लेकिन जो नेडे तो नेडे, रॉम रॉम दे बिस, उते नहीं दिखाई दे रहे है द्रिश दिखाई दे रहे हैं, अद्रिश नहीं दिखाई दे रहे हैं अकार दिखाई दे रहे हैं, निराकार दिखाई नहीं दे रहे हैं तो उस निराकार मों किस तरह वेखी है सड़े देश दे रिशी मुनी अने एक तीसरी अख़दा भी जिकर कीता है शैद प्रमात्मा दा एक नाम है त्रिलोचन तिन नेत्रावाला और बहुत सारे मनुखाँ दे नाम भी चुंके धार्मक ने इश्वर मही ने तो त्रिलोचन नाम रखे आजांदा है त्रिलोचन तिन नेत्रावाला तिन अक्खाँ वाला परमात्मा ने पश्वान। भी दो दो अखां देती आने, मलकुन। भी दो देती आने, तिर लो चन, तिन नेतर, तीसरी आख, वाकई विदवान, इस तुरिक्टी देच, दो अखां दे मददेच, तीसरी आख मन देने, ओ है, ऐसी आख जो अद्रिश है, कई दफ़त ए दो अखां भी बंद हो जाने हैं संसार भी नहीं दिखाई देंदा रिष्टा तूट जान दा तांवीती जी अख नहीं खुल दी जीवन यातरा उस दी सफलमन नहीं चाहिए दो अखां बंद हो वन उस्तों पेले तीसरी अख खुल है संसार नाल देखन दा रिस्ता तुटे उस्तों पहले निरंकार दे दर्शन हो जाए पदार्थानू वेखन दा संबंध तुटे उस्तों पहले परमातमा दिसन लगता है परवार दृष्टी तो ओजल हो वे उस्तों पहले निरंकार दृष्टी दे चाजाए और मनुक मान नाल कैसे के मैं पेखे औरी उचा मोहन सबते उचा गुरुवरजन देव जी महराज के इने उचिया तो उचिया जो महाँ है बेख रहे हैं असी भगत कवीर उस तीजे नेतर नुवे दो दो नेतरा नाल तश्वी देने ने दो दो लो चन पेखा हो हर बिन आवर न देखा में ते वेख रहे हैं हरी तो बिना हुण कुछ भी नहीं दिखाई देदा हरी ही दिखाई देदा दरसलो तीजा में तरेना दो अक्षां देश समा जाना है वो तीजी अक इना दो अक्षां नो महान कर देदिए कई दफा देखे हैं खुशी देच, महान खुशी देच, अखां पहले नलो ज्यादा खुल जाने यान, वड़ियां हो जाने यान जिसनों मन देखना चांदा है, और देखके रस मिले, देखके खुशी मिले, अख वड़ियां हो जाने जिसनों मन देखना ही नहीं चांदा और देखके दुख होवे देखके घिरणा पैदा होवे देखके दुबदा पैदा होवे अक छोटी हो जादी अक छोटी हो जादी पर जिस दिन प्रभूदी जलक मिल दिये और उतीसरी शक्ती दृष शक्ती इना दो नेतरा देश समान देए ये दो अक्खां बहुत महान हो जानी है बहुत वड़िया हो जानी है सारा ब्रह्मन ब्रह्मदा रूप जो है दिखाई दें लग पेंदा है धन्गुर गौविन सिंग जी माराज एक दिन परसन होके भाई साव भाई नंदलाल नुकेंदे ने पुरखा तू कुछ मंग तू कुछ मंग असी तेरी जोली देच पाईए तेनू देके सानू खुशी होवेगी तू मंग सानू खुशी होवेगी हैन ऐसे रिष्टे जिना नू देके खुशी मिल दिये और दुनिया दिछ हैन वे ऐसे सनमन जिना कुल खो के खुशी मिल दिये खो लेए नादा, खो लेए धन खो लेए, संपदा खो लेए, इज़त माँ मर्यादा खो लेए मौका मिल जाए ते जिन्द जान भी खो लेए हैं कुल खो के सुख मिल दा, जिना कुल खो के अनद मिल दा, पर दुनिया दिछ हैं ऐसे, जिना नू दे के खुशी मिल दिये, दे के परसंता मिल दिये, दे के अनद मिल दा, इसनू संपदा दे दिये, इसनू धन दे दिये, इसनू मान परतिश्टा दे दिये, इनू मान सनमा जिन्द जान दे दी है और जे किदरे लोड पे जाय कि इस झन्ओपनी जिन्द जान दे दी है देखे वी खुशी मिल दी है को के भी खुशी मिल दी है जो अपना है अजीज बहुत प्यारा बहुत प्यारा है मन नू चंगा लगड़ा है उनू देखके खुशी मिल दिये देखके खुशी मिल दिये अक्खावडिया हो जादी है जिसनल घिरना है उसको खो के खुशी मिल दिये अक छोटी हो जादी है अक वेकना भी नहीं चादी है धनगर गौविन सिंग जी महाराइडा फर्मान नंदलाल तुमेनो बहुत अजीज है तुमेनो बहुत पयारा है तुमेनो बहुत चंगा लग रहे है तेरी सेवा तेरा ग्यान तेरी इबादत तेरी शर्दा तेरी भावना वाकई महान है तो कुछ मंग असी तेनु देए तो मंगे एसाड़ी खुशी असी तेनु देए एसाड़ी परसंता एसाड़ा अनंग तो मंग भाई साथ भाई नदलाल मंग कर देने एकल वक्री है कि भाई साथ दा सारा कलाम परशियन देच है फारसी जबाँ देच है और गुरगोविन सिंग्जी महराई दी दुनिया दी भाशावां दे समझ देच भावन एह समस्तुल जबाँ है के साहिब के राँ है सारी भाशावां देच तेरी ही भाशावां देच तेरी ही भाशावां देच तेरी ही भाशावां देच तेरी ही भाशावां देच सब तेरी ही भाशावां देच जद सब कुछ तैथों आया है तो भाशा भी तैथों आईए जद सब कुछ तैथों आया है तो जबान भी क्योंकि किद्रे मजब देना ते भेद खड़ा हुझा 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 जबान चो बोले होए अक्राँ दिशतों है और निकली होई आवास धुन एतुई है भाईसा भाई नदलाल उनादी जो जबान है वो पर्शियन है फारसी है जब धनगुर गोगन सिंग जी महाराज फरidays प्रमान करदे ने मंग करो मंग करो असी दे के खुशों मुंग तो मंग सानु दे के परशंता मिले गी तो भाईसाब जी मंग करदे ने महान मनुका दी मंग भी महानों दीए तुछ मनुखां दी मंग भी तुछ हों दी है जैसे बच्चा खिडोने ली रो रहेगा खिडोने दी मंग करता है मामूली है तुछ है सोच शक्ती मामूली है मंग तो भी पता चलता है मनुख की है वासलुक मनुख की है जिस मनुख दी मंग बेमेनी है जिस मनुखदी मंग जड़ है जिस मनुखदी मंग कोई खास नहीं वो मनुखवी कोई खास नहीं है कुछ भी खास नहीं है महान मनुखदी चाहत बहुत महान हो दिये अजेम हो दिये तो भाई साथ भाई नंदलाल अपनी मंग जगद देदाते सर्वशक्त इमान धन गुर गोविन सिंग जी महराज देग्मों रखते ने या इलाही चश्म बीन आए बे दे दर सरम अज इश्क सवदा आए बे दे ऐ मेरे इलाही ऐ मेरे गुरु जे देना है ताँ ओ अख दे जड़ी तेनू वेख सके बंद अखाने मनुक सुता पे है जगान वास ते आवास चाही दियों दिये आवास खड़ाक इसी तरीके नाल परमातमादा जो नाम है परमातमादा जो शब्र है रसना अगर उसनू अला पे ते कन उसनू सुन तो एक दिन मन देच चाहत पैदा हो जादिये जिसनू सुन रहे हैं जिस तो मन प्रवावत है उन्नू वेखिये सुन सुनना तुमारा प्रीतम प्रपेखन का जाओ वेखन दी लालसा पैदा होगी विखन दा चाव पैदा हो गई विखन दी बुख पैदा हो गई है जैसे जैसे जब कर देयां कर देयां अंदर दियां शक्तियां जाग दियाने और एक दिन वाकई अक्षां पूरियां खुल जादियाने और जैसे खुल दियाने फिर संसार नहीं दिखाई देंदा निरंगार फिर पदारत नहीं दिखाई देंदे प्रमात्मा फिर प्रवार नहीं दिखाई देंदा फिर निरंगार दिखाई देंदा मांदेच प्रभूदी जलक मिल दिये पितादेच प्रभूदी जलक मिल दिये जैसे के धन गुरु अर्जन देव जी महराज प्रमान कर रहे ने मात पितासुत बंदप भाई नानक होवा पार ब्रम सहाई एपरी पूरण प्रमात्मा उनते मादे रूपिच भी तुम दिखाई देना है मैं छोटा सी, मासूं सी, कमजोर सी तुम मां दे रूपिच मेरा सहारा बनेया पर जद में बुढ़ा बन गया कमजोर हो गया, लाघर हो गया तुम पुतर दे रूपिच मेरा सहारा बनेया किदरे पतनी दे रूपिच मेरा सहारा बनेया तुम पती दे रूपिच मेरा सहारा बनेया तो पुत्राँ दे रूपेच मेरा सारा बनेया तो भिरावाँ दे रूपेच मेरा सारा बनेया प्रवार देच निरंकार दिखाई दे रहे हैं पदार्थाँ देच निरंकार दिखाई दे रहे हैं सारा ब्रैमन ब्रम्दा जो है रूप दिखाई दे रहे हैं धन गुरू अमर अमर्दास्ची महराज फर्मान कर देने ए मेत्रों मेरेों हर तुम्में जोत धरी हर बिन अवर न देखो कोई नदरी हर ने हालेया अखान उपदेश कर रहेने धन गुरु अमर्दास्ची महराज बिर्द बाबा ए अख्यों प्रभूत बिना और कुछ नदेखना धन गुरु नानिक देवजी महराज ते थे तक कैने देजए अख्यी प्रेम कसाईया हर हर नाम पिखन जेकर दूजा देखदे जन नानिक कड़ देचा अख्या देच इतना प्रेम हर पासे हरी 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 पर जे कर दूजा वे ख़दे है गुरुनान के देव जी महराज प्रवान कर देने ऐ अक्षियो ते होर नू देखे है तो नू कुछ होर देखे जाना कड देना चाहिए देना की लोड़े ना दे अक्खा उस दिन महान हो जान दियाने जद जर्रे जर्रेच प्रवु दिखाई देन लगता है अक्खा उस दिन महान हो जान दियाने जद शरीर दे रोम रोम देच प्रमात्मा दिखाई देन लगता है इसे नू कहने ने अधियात्मक दृष्टी इसे नू कहने ने गुरुमत दर्शन इसे नो कहने ने गुरू दी अख प्राबत हो गई प्रबू दी अख जो है प्राबत हो गई ऐसी अखान देच पवितरता होगेगी ऐसी अखान देच मासूमियत होगेगी और ऐसी अखान देच अमरत होगेगा तदी ते कहने ने अमरत मैं द्रिष्ट द्रिष्टी देच अम प्रद्दी बर्शा हों दिए ए जित्थे तक वेखड़ा है वेख़ के भी कहिया नो निहाल करदा है जैसे के पादशादी बानी कें दिए नामिक नदरी नदर नहार वेख़ के ही निहाल करदा है वाकई अखां दिछ अमरत होगे मासूमियत होगे पवितरता होगे हिरदे द अच्छ दया होगें इस तरह दी दया फिर अखां दे रहा ही प्रगटों दिये अज तक ते अशासी समझ देयां कि हत्थां दे नाल कुछ बंड़े आ जानदा है पर नहीं जिना दी अखां ने प्रमात्मानों वेखले है और जो पावन हो गई आने इस तरह दे मनुख अपनी अखां दे नाहीं भी अम्रतमण दे रहें देने ओ जित्थे बैठते ने दृष्टी नाल ही सब कुछ पवित्तर कर देने एक साधू ने वेश्वान वेख के देवी बना देता अपनी दृष्टी नाल ही देवी बना देता भाई गुर्दास उस दी बकैदा कथा लिख दे महापुर्ख अचान चस्थ गनका वाड़े जाये खलो था गनका दे घर चला गए ग्या की दृष्टी की मारी गनका देवी हो गई उधी रसना तो भी राम नाम दीधोनी बुलंद हो गई उभी राम राम कें लगपई गंदे गीत गान वाली फैश अलाप करन वाली अज राम अचान उस दिन अम्रत बंदियाने जिस दिन पूरियां खुल जान और पूरियां उस दिन खुल दियाने जिस दिन पूरा मिल जान दा है पूरन परी पूरन प्रमात्मा प्रापत जैसे होंदा है अचान पूरियां खुल जान दियाने इसे नो धन गुरुनानिक देव जी म महान अक दी प्रापती हो गई है और इसे नों अख है अद्रिश अक अक की 식 के बाजों बेखना बिन कनना सुनना इए ही है अख्षां तो बिना hणा भाव अनभव दी अक अमरत में डृष्ठी प्रमात्मा दी leष्ठी ऐसे मनुख दी अक्षा, मनुख दी अक्षा नहीं नहीं, परमात्मा दी अक्षा नहीं, गुरू दी अक्षा नहीं, अक्षा उस दिन महान, जदे अक्षा ही प्रभू दी अक्षा बन जान, एक्षा ही परमात्मा दी अक्षा बन जान, एक्षा ही गुरू दी अक्षा बन जा इसे नो केंदने अदे आत्मक रिश्टी